Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, ये मैं Uttarakhand LT grade 2024 जो 18 अगस्त को एग्ज़ाम हुआ है, वो सभी क्वेश्चन जो 50 क्वेश्चन पूछा गया है उसको मैं सॉल्व यहाँ पे कराने वाली हूँ। शुभम जी को मैं बोली थी कि ग्रुप में क्वेश्चन डाल दीजिए, उन्होंने डाला और मैंने सोचा इसको सॉल्व करा दूँ। एंड क्वेश्चन जो है दोस्तों वो मॉडरेट लेवल का पूछा हुआ है, जितना भी मैंने पढ़ाया हुआ है सभी क्वेश्चंस आए हुए हैं। दो चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो मेरे पढ़ाने से मैच नहीं कर रहा है, अदरवाइज सभी क्वेश्चंस जो है पढ़ाया हुआ आया है। तो चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। ये दोस्तों ये सेट नंबर सी है, जिसका भी सेट सी होगा उसका क्वेश्चन नंबर भी मैच करेगा, जिसका सेट दूसरा होगा वो अपना क्वेश्चन से मिलान करेंगे। तो क्वेश्चन यहाँ पे देख रहे हैं part two knowledge of subject physical education से है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, एक अच्छे परीक्षण और परीक्षण निर्माण प्रक्रिया की विशेषताओं को कहा जाता है। Characteristics of a good test and test conducting, conducting process is known as. तो दोस्तों सबसे पहले यस जानते हैं कि गुड टेस्ट के लिए गुड क्राइटेरिया क्या-क्या होती हैं, reliability, validity, objectivity and norms and standard. उसमें से सबसे पहले उसकी वैधता चेक किया जाता है कि जिस परीक्षण को, टेस्ट को हमने बनाया हुआ है, क्या वो वही चीज़ मेजर कर रहा है या नहीं। तो एक अच्छे परीक्षण और परीक्षण निर्माण प्रक्रिया की विशेषताओं को हम वैधता कहेंगे, वैलिडिटी कहेंगे कि वैध है या नहीं। यहाँ भी वैलिडिटी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पचास है कि एन पैसेंट शब्द का प्रयोग निम्न में से किस खेल में किया जाता है। तो यहाँ पे एन पैसेंट शब्द का प्रयोग दोस्तों किया जाता है शतरंज में। किसमें किया जाता है? चेस यानी कि शतरंज में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, निम्न में निम्न कथनों को पढ़ें। स्टेटमेंट बेस पे है, आपको ध्यान से पढ़ना है और आंसर देना है। Read the following statements.
स्टेटमेंट वन है कि शक्ति सहनशीलता थकान की स्थिति में प्रतिरोध पर काबू पाने या प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करने की क्षमता है। राइट है दोस्तों। Strength endurance in the ability to overcome resistance और to act against resistance under conditions of fatigue. तो क्वेश्चन नंबर जो अभिकथन ए है वो राइट है। कथन टू हम पढ़ते हैं कि मांसपेशियों की संरचना को छोड़कर, यानी मसल्स, मांसपेशियों की संरचना को छोड़कर मांसपेशियों का आकार और मांसपेशियों के समन्वय जैसे अन्य सभी कारकों को प्रशिक्षण के माध्यम से बेहतर बनाया जा सकता है। कथन टू भी राइट है दोस्तों, यहाँ पे दोनों कथन राइट होंगे। तो यहाँ पे दोनों कथन राइट होंगे। यहाँ पे expect composition all other factor like muscle size, muscles coordination can be improved through training, which of the above statement is correct. दोस्तों स्ट्रक्चर जो होता है, जैसे कि बेलनाकार, ट्रायंगुलर मसल्स एंड आपका जो है लॉन्गिट्यूडनल मसल्स, पंखे के आकार का, ये सभी जो आकार है, स्ट्रक्चर है, उसको हम चेंज नहीं कर सकते, बट उसके हम मांसपेशियों के आकार और उसके कोऑर्डिनेशन को हम व्यायाम के द्वारा, प्रशिक्षण के द्वारा बेहतर बना सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें राइट हैं, तो यहाँ पे राइट हो जाता है वन और टू दोनों, ठीक है, both one and two are correct. यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number C, option number C यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि मोटर न्यूरॉन और मांसपेशीय फाइबर के बीच संपर्क से बनने वाले रासायनिक साइनेप्स को क्या कहा जाता है? A chemical synapse formed by the connect between two motor neurons and muscular fibre is known as. तो दोस्तों इसको हम कहेंगे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, यानी कि मांसपेशी और न्यूरॉन के जोड़ को हम न्यूरोमस्कुलर जंक्शंस कहते हैं। तो यहाँ पे डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इसका आंसर की आने पर आप एग्जैक्ट मिला सकते हैं, जैसा कि मैं जो भी क्वेश्चन का आंसर बता रही हूँ राइट ही बता रही हूँ। अब आयोग जो भी क्वेश्चन का आंसर दे आप उससे मैच कर लीजिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जॉनसन बास्केटबॉल टेस्ट में ड्रिबल टेस्ट के दौरान शुरुआती लाइन और प्रथम बाधा के बीच की दूरी होती है। The distance between starting line the first hurdle during dribble test in Johansson basketball test. दोस्तों मैं स्किल टेस्ट, एक एक स्किल टेस्ट को मैंने अच्छे से कवर कराया हुआ है, इसमें आप कुछ भी शिकायत नहीं कर सकते। तो दोस्तों जो जोहानसन बास्केटबॉल टेस्ट है, यह इसमें जो है तीन टेस्ट आइटम्स आते हैं। Johansson field goal speed test, दूसरा होता है बास्केटबॉल थ्रो फॉर एक्यूरेसी और तीसरा होता है ड्रिबल टेस्ट। जो ड्रिबल टेस्ट होता है उसमें खिलाड़ी की एजिलिटी, ड्रिबलिंग के साथ साथ बॉल एंड हैंडलिंग एबिलिटी को मापा जाता है। इसमें सबसे पहले छः फीट लंबी एक रेखा, प्रारंभिक रेखा खींची जाती है, ठीक है। यहाँ पे मैंने छः फीट एक प्रारंभिक रेखा खींच दिया और छः फीट प्रारंभिक रेखा से बारह फीट की दूरी पर पहला बैरियर, ठीक है। पहला बैरियर हम कितना पर खींचेंगे, बारह फीट की दूरी पर। उसके अलावा सभी बैरियर कितना रहेंगे, छः छः फीट की दूरी पर रहेंगे। तो पहला बैरियर जो होगा, जो अवरोध होगा, बाधा होगा, प्रथम बाधा बारह फीट की दूरी पर रहेगा और पहला, ठीक है। और शेष तीन बैरियर जो है छः छः फीट की दूरी पर होंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, बारह फीट। दोस्तों आप बास्केटबॉल स्किल टेस्ट के बारे में डिटेल में अगर जानना चाहते हैं सभी टेस्ट के बारे में, तो आप टेस्ट मेजरमेंट इवोल्यूशन के Playlist में जाइए और सभी टेस्ट को अच्छे से देखिए। स्किल टेस्ट को मैंने अच्छे से बताया हुआ है आपको, इसीलिए डिटेल में बताया है। देखिए अंदर से क्वेश्चन पूछ दिया, नहीं तो ऐसे पूछता है कि बास्केटबॉल के अंतर्गत कौन कौन से टेस्ट आते हैं, तो आप सबको मालूम ही होता है, बट यहाँ पे अंदर से पूछा है। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, आपको मिलान करना है, मिलान करके सही उत्तर यहाँ पे देना है। तो यहाँ पे जो त्वरण है, एक्सिलरेशन है, यहाँ पे कुछ आप अपने माइंड का उपयोग करेंगे तो सही आंसर जस्ट आ जाएगा दोस्तों। जैसे कि हम माइंड, जो हमारा त्वरण है, एक्सिलरेशन होता है, उसको हमेशा हम प्रदर्शन करते हैं इस प्रकार से, सिंबल से, तो ए का फोर हो जाएगा, ठीक है। एंड वेग को हमेशा हम इस चीज़ से करते हैं तो बी का थ्री हो जाएगा। एंड घर्षण जो होता है उसको हम पावर एंड प्रेशर एंड भार, ठीक है, शक्ति और भार दोनों का अनुपात होता है, यहाँ पे आपका सी का टू हो जाएगा। एंड न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण नियम जो है डी का वन हो जाएगा। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D, option number D यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
यहाँ पे जिसने भी मारा है सही आंसर मारा है। एंड क्वेश्चन नंबर संतावन है, यहाँ पे जैसे भेजा गया है क्वेश्चन वैसे ही मैं बना रही हूँ दोस्तों, कुछ एडिट नहीं की हूँ, अच्छे से मैं अरेंज नहीं की हूँ, इसलिए थोड़ा वीडियो बनाने में परेशानी हो रही है। क्वेश्चन नंबर संतावन है, खेल प्रशिक्षण में उपयोग किए जाने वाले प्रशिक्षण प्रक्रियाओं के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि साइकोलॉजिकल मीन्स, तो साइकोलॉजिकल मीन्स ट्रेनिंग के अंतर्गत विचारधारा मोटर परीक्षण आएगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा? आइडियो मोटर ट्रेनिंग। तो यहाँ पे थोड़ा पढ़ने में मिस्टेक हुआ है दोस्तों, यहाँ पे इसको ऐसे नहीं पढ़ा जाएगा, ठीक है। तो ये है मनोवैज्ञानिक साधन, साइकोलॉजिकल मीन्स के अंतर्गत क्या आएगा? विचारधारा मोटर प्रशिक्षण। तो ये तो आपका राइट है। यहाँ पे गलत ऑप्शन आपका जो मेल सही नहीं है उसको छांटना है, ये राइट है। जैव यांत्रिक साधन सिनेमेटोग्राफी यानी बायो मैकेनिकल मीन्स के अंतर्गत सिनेमेटोग्राफी आता है, तो ये भी राइट है। एंड भौतिक साधन यानी कि जो प्रशिक्षण उपकरण हैं, मटेरियल मीन्स हैं, ये भी ट्रेनिंग इक्विपमेंट जो है, ये आपका इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है दोस्तों। जो मौखिक निर्देश है, प्रशिक्षण उपकरण जो है, ये बायोमैकेनिकल के अंतर्गत आ जाना चाहिए, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है। मौखिक निर्देश जो है यहाँ पे प्राकृतिक साधन नहीं हो सकता, क्योंकि टीवी, रेडियो और टेक्निकल चीज़ों को उपयोग करके हम करते हैं। यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ पे right answer option number C हो, बट इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है संतावन नंबर क्वेश्चन में। आंसर की आते ही यहाँ पे सही आंसर आपको पता चल जाएगा। अगर आपको इसका सही आंसर मालूम हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए संतावन नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अंठावन नंबर क्वेश्चन, जो आपको सही आंसर दिए ही होंगे, इसको मैंने अच्छे से पढ़ाया भी है, थ्योरी सेशन भी है और MCQ भी। क्वेश्चन नंबर अंठावन है कि हार्वर्ड स्टेप टेस्ट में पाँच मिनट का व्यायाम पूरा करने के बाद नाड़ी दर को मापने के लिए कितने समय तक आराम किया जाता है?
तो जैसा कि आप जानते हैं जो हार्वर्ड स्टेप टेस्ट है उसमें सबसे पहले आपको वार्म अप किया जाता है, उसके बाद पाँच मिनट तक व्यायाम किया जाता है, सिट अप सिट डाउन। पाँच मिनट तक व्यायाम करने के बाद रिकवरी फेज में एक मिनट तक आराम किया जाता है। एक मिनट आराम करने के बाद रिकवरी के बाद तीस सेकेंड तक पल्स काउंट किया जाता है, फिर तीस सेकेंड रेस्ट लिया जाता है, फिर तीस सेकेंड यानी कि एक मिनट आराम किए, एक तीस तक आपको पल्स काउंट किया गया, फिर तीस सेकेंड आपको रेस्ट दिया गया। उसके बाद फिर यानी कि एक तीस से दो तक, दो मिनट तक आपको रेस्ट दिया गया, फिर दो तीस तक फिर पल्स काउंट किया गया, फिर दो तीस से तीन तक रेस्ट दिया गया, फिर तीन तीस तक पल्स काउंट किया गया। तो इस प्रकार तीस तीस सेकेंड रेस्ट, तीस सेकेंड पल्स काउंट किया जाता है। लेकिन पाँच मिनट के व्यायाम के बाद तुरंत जो रिकवरी होता है एक मिनट तक होता है। तो एक मिनट में कितने सेकेंड होंगे? साठ सेकेंड। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, साठ सेकेंड। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, जब किसी वस्तु का गुरुत्वाकर्षण केंद्र न तो ऊपर उठता है और न ही नीचे होता है, जब वह रखी हुई गेंद की तरह विक्षिप्त होती है, तब उस स्थिति को हम क्या कहेंगे? तो दोस्तों तब इस स्थिति को हम जानते ही हैं कि स्थिर है तो हम स्थिर संतुलन कहेंगे, यानी कि स्टेबल इक्विलिब्रियम यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर साठ है कि यहाँ पे सही विकल्प को आपको चुनना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखना है कि कर्णम मल्लेश्वरी जो है भारोत्तोलन में 2000 सिडनी ओलंपिक में कांस्य पदक जीती थी, जो भारत की तरफ से कोई पदक जीतने वाली प्रथम महिला विजेता बनी थी। तो ए का फोर हो जाएगा, ए का फोर हो जाएगा। एंड साइना नेहवाल आपको पता है कांस्य पदक जीती थी 2012 लंदन ओलंपिक में, तो बी का वन हो जाएगा। अभिनव बिंद्रा आप सबको पता है 2008 बीजिंग चीन में स्वर्ण पदक जीते थे 10 मीटर एयर राइफल में, तो तीस ती, सी का टू हो जाएगा। एंड नीरज चोपड़ा जो है 2020 टोक्यो ओलंपिक में सतासी सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर भाला फेंक के स्वर्ण पदक जीते थे, तो डी का थ्री हो जाएगा। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ है कि अधि अवधिकरण उत्कृष्टता उन्मुख उद्देश्यों की खोज में प्रशिक्षण वर्ष के एक संगठित प्रभाग के रूप में है। तो दोस्तों जो अवधिकरण है, पीरियडाइजेशन है, वह पूरे साल की ट्रेनिंग को छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करके इस प्रकार सिस्टमेटिकली अरेंज किया जाता है ताकि एक स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम पर टॉप फॉर्म को अचीव किया जा सके। तो यहाँ पे आपका अभिकथन ए जो है सही लग रहा है एंड बी है, अभिकथन टू है कि एकल अवधि करण खेल प्रदर्शन हेतु आधार विकसित करने के लिए उपयुक्त होता है। जैसे कि आप जानते हैं जो पीरियडाइजेशन होता है तीन प्रकार का होता है, सिंगल, डबल और ट्रिपल। सिंगल पीरियडाइजेशन के अंतर्गत एक साल में सिर्फ एक मुख्य मेन कंपटीशन होता है, यानी कि एक प्रिपरेटिव पीरियड होता है, एक कंपटीशन पीरियड। डबल में दो कंपटीशन, दो प्रिपरेटिव पीरियड एंड ट्रिपल में तीन मेन कंपटीशन और तीन प्रिपरेटिव पीरियड होता है। तो यहाँ पे जो एक अवधिकरण जो होता है एकल में, वो हम प्रदर्शन हेतु हम आधार को विकसित करते हैं। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें सही होंगी, तो यहाँ पे भी आपका राइट आंसर हो जाएगा एक और दो। यहाँ पे इकसठ क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सही हैं। ठीक है, एक और दो यहाँ पे दोनों सही हैं, इकसठ का सी हो जाएगा। एंड क्वेश्चन नंबर बासठ है दोस्तों कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी खेल का प्रथम एडिशन किस वर्ष में सफलतापूर्वक आयोजित किया गया दोस्तों? In which year was the first edition of Khelo India University game successfully conducted? तो दोस्तों मैं जस्ट आपका वीडियो बनाई थी, उसी से क्वेश्चन भी आ गया। 2017-18 में इसको कंडक्ट किया गया था, यहाँ पे 2018 आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अंतर्गत बारह भाग आते हैं जिसको मैंने अच्छे से बताया हुआ है खेलो इंडिया गेम के अंतर्गत, उसको वीडियो के जाकर के अच्छे से फिर से देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है कि शारीरिक शिक्षा के शिक्षण में सामान्यतः किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों निरंकुश तो होगा नहीं, ठीक है, निरंकुश होगा नहीं और तानाशाही भी नहीं होगा। यहाँ पे डेमोक्रेटिक शारीरिक शिक्षा के शिक्षण में सामान्यतः किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो या, या तो यहाँ पे डेमोक्रेटिक होगा या तो यहाँ पे यूनिवर्सल होगा। दोस्तों हमेशा लोकतांत्रिक यानी कि डेमोक्रेटिक शिक्षा विधि का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे ज़्यादा हम जाएंगे डेमोक्रेटिक के साथ, लोकतांत्रिक के साथ, प्रजातांत्रिक के साथ, जिसमें सबको एक अब जैसे कि उम्र सीमा क्या है, क्या किसको आवश्यकता है, उसके अनुसार हम उसको शारीरिक प्रशिक्षण देते हैं। तो यहाँ हमें डेमोक्रेटिक आपका राइट आंसर होगा। अब देखते हैं आंसर की भी क्या आंसर देता है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, निम्न में से कौन सा हार्वर्ड स्टेप टेस्ट पीईआई के आधार पर निम्न औसत शारीरिक स्थिति का प्रतिनिधित्व करता है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हार्वर्ड स्टेप टेस्ट में जो पल्स काउंट किया जाता है, पाँच मिनट एक्सरसाइज के बाद, एक मिनट रिकवरी फेज के बाद, तीस सेकेंड पल्स काउंट और तीस सेकेंड रिकवरी दिया जाता है। इस प्रकार तीन बार इसी तरह किया जाता है। तो पीईआई यहाँ पे पीईआई नहीं होगा, पीएफआई होगा। फिजिकल फिटनेस इंडेक्स यहाँ पे ज्ञात करने का सूत्र होगा duration of exercise in second गुणे सौ, यानी जितना समय तक आप एक्सरसाइज पूरे किए उतना की गुणा हम सौ कर देंगे। उसके बाद अपान में sum of pulse count during recovery गुणे दो, जितना पल्स काउंट होगा उसके गुणा में दो कर देंगे। उसके बाद हम भाग करने के बाद हमारा जो पल्स काउंट होगा वो आ जाएगा। तो वो आपके लिए रखा गया है इवोल्यूशन टेबल के अंतर्गत एक्सीलेंट फिटनेस के लिए जो पल्स काउंट होता है नब्बे तक होता है एंड गुड फिटनेस के लिए अस्सी से नब्बे तक होता है, एवरेज फिटनेस के लिए पैंसठ से उन्यासी तक होता है, लो एवरेज के लिए पचपन से चौंसठ तक होता है और पुअर के लिए पचपन से कम होता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है, निम्न एवरेज, लो एवरेज, तो लो में आपका पचपन से चौंसठ पॉइंट नाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका पचपन से चौंसठ। अगर लो कहा है, केवल एवरेज कहता है तो पैंसठ से उन्यासी हो जाता, ठीक है। अगर केवल एवरेज करता है तो पैंसठ से उन्यासी हो जाएगा, लेकिन लो एवरेज बोल दिया है यहाँ पे निम्न औसत, यहाँ पे पैंसठ से चौंसठ आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। कभी भी एक्सीलेंट यानी सबसे अच्छा बोलेगा तो नब्बे, गुड करेगा अच्छा बोलेगा तो नब्बे से अस्सी से नब्बे, एवरेज में पैंसठ से उन्यासी, लो एवरेज में आपका पैंसठ पचपन से चौंसठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब पचपन से कम में एकदम पुअर होगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, वायु की वह मात्रा जो पूरे बल के साथ वह श्वसन के द्वारा बाहर निकाली जाती है वह क्या कहलाती है? The amount of air released out after forceful expiration is called. तो दोस्तों बलपूर्वक जब पूरे जोर से सांस को निकाला जाता है तो उसे हम कहते हैं वाइटल कैपेसिटी। यहाँ पे वाइटल कैपेसिटी आपका राइट आंसर हो जाएगा, जैविक क्षमता।
जैसे कि आप जानते हैं यहाँ पे जो आपका जो टाइडल वॉल्यूम है, यहाँ पे जो आप देख सकते हैं ये है टाइडल वॉल्यूम। जो हम सामान्य श्वास ले रहे हैं, श्वास अंदर ले रहे हैं, श्वास बाहर ले रहे हैं, उसको टाइडल वॉल्यूम कहेंगे। और इसी और जो उसके बाद सामान्य श्वास के बाद वायु यदि वायु को और जोर से श्वास लेकर फेफड़ों में भरा जाए तो उसे हम कम्प्लीमेंट्री एयर कहते हैं। और भरने के बाद पूरे गहरे श्वास को वायु को बाहर निकाला जाता है तो उसको सप्लीमेंट्री एयर कहते हैं। और इन सब प्रक्रिया के बाद जब जो वायु हमारे शरीर के पूरे बल के साथ एक्सपायरेशन बाह्य श्वसन के पश्चात जो बची हुई वायु रहती है उसे हम रेसिड्यूअल एयर कहते हैं। तो बची हुई शब्द का प्रयोग करेगा तब रेसिड्यूअल अवशिष्ट वायु रहेगा, लेकिन पूरे बल के साथ वायु को बाहर निकालने की बात करेगा तो वहाँ जैविक क्षमता होगा, वाइटल कैपेसिटी। वाइटल कैपेसिटी कहते किसे है? हमेशा आपको की पॉइंट पर ध्यान देना होगा। पूरे बल के साथ बाह्य श्वसन के द्वारा वायु को बाहर निकालना हमेशा वाइटल कैपेसिटी जैविक क्षमता होगा। यानी कि अधिकतम वाइटल कैपेसिटी किसे कहते हैं? अधिकतम अंतः श्वसन के बाद हवा की सबसे बड़ी मात्रा जो श्वास द्वारा छोड़ी जा सकती है, या हम कह सकते हैं ये फेफड़े की वह क्षमता होती है जो एक बार पूर्ण रूप से अंतः श्वसन यानी इंस्पायरेशन कर, करने के बाद पूरे बल के साथ, देखिए पूरे बल के साथ बलपूर्वक किया कहा गया है कि नहीं, ये आपके की पॉइंट है। पूरे बल के साथ जो हवा बाह्य श्वसन द्वारा बाहर निकाली जाती है उसकी मात्रा को हम वाइटल कैपेसिटी कहते हैं, जिसको ज्ञात करने का सूत्र होता है टाइडल वॉल्यूम गुणित complementary air plus supplementary air. तो यहाँ पे वाइटल कैपेसिटी आपका छियालीस सौ एम एल होता है। और total lung capacity, total lung capacity क्या होगा? यहाँ पे टोटल लंग कैपेसिटी जो होता है कि वायु की वह कुल मात्रा जो फेफड़ों में समा सकती है। तो वाइटल कैपेसिटी हमारा छियालीस सौ एम एल होता है। उसके बाद पूरा श्वसन होने के बाद पूरे बल के साथ एक्सपायरेशन करने के बाद जो बची हुई वायु रहती है उसको रेसिडुअल एयर कहते हैं, जो बारह सौ एम एल होता है। तो छियालीस सौ M L vital capacity plus बारह सौ एम एल रेसिडुअल एयर, दोनों को हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे तो टोटल लंग कैपेसिटी ज्ञात करने का सूत्र होता है vital capacity plus residual volume. तो दोनों को जोड़ने के बाद आपका अंठावन सौ एम एल यानी कि पाँच दशमलव आठ लीटर आता है। ठीक है, तो जैविक क्षमता वाइटल कैपेसिटी पूछे तो छियालीस सौ M L, total lung capacity पाँच दशमलव आठ लीटर यानी अंठावन सौ एम एल। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर छाछठ है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़े और दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चुनाव करें। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आइसोकाइनेटिक अभ्यास के दौरान मांसपेशियों की लंबाई निरंतर वेग की दर से बदलती रहती है। दोस्तों बदलेगी नहीं इसमें, इसमें एक समान मांसपेशी की लंबाई घटती बढ़ती जरूर है, लेकिन लंबाई और जो, अ, फ्लेक्शन एक्सटेंशन जो मूवमेंट होता है घटती है बढ़ती है, एक समान वेग से बढ़ती है, हमेशा बदलती नहीं रहती है क्योंकि ये मशीनों के द्वारा अक्सर होता है। तो यहाँ पे आपका जो ए वाला होगा ये राइट, अ, रॉन्ग हो जाएगा। दूसरा है आइसोटोनिक अभ्यास यानी व्यायाम के दौरान मांसपेशियों में निरंतर तनाव बना रहता है। आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, यानी निरंतर तनाव। यहाँ पे दो आपका राइट आंसर हो रहा है। ब-, अ, तनाव बनाए रखते हुए लंबाई बदलती है, तो लंबाई और बदलती घटता बढ़ता रहता है, तो दो आपका राइट हो रहा है। तीसरा है मांसपेशियों की अतिवृद्धि में मांसपेशी फाइबर की संख्या में वृद्धि के कारण मांसपेशियों में वृद्धि होती है। तो यहाँ पे केवल दो तो दिया नहीं है दोस्तों, जिसमें जिसमें एक दिया है उसको हम काट देंगे, तो ए हमारा कट जाएगा, बी हमारा कट जाएगा और डी भी कट जाएगा जिसमें एक दिया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी, कथन टू और थ्री आपका सही है, कथन टू और सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा जूमिंग करना पड़ रहा है क्योंकि जैसे भेजा गया उसी तरह मैं वीडियो बना रही हूँ। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए और नीचे दिए विकल्पों को सही विकल्प का चुनाव करें। तो वेरी इजी क्वेश्चन दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मिला सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, स्किन फोल्ड कैलिपर से क्या मापा जाता है आप सबको पता है, ठीक है। स्किन फोल्ड कैलिपर से बॉडी फैट मापा जाता है, तो यहाँ पे ए का थ्री हो जाएगा, ठीक है, ए का थ्री आपका राइट होगा। ए का थ्री किसमें दे रहा है, सब में ए का थ्री दिया है। स्किन स्फिग्मोमैनोमीटर क्या मापता है दोस्तों, रक्तदाब मापता है, तो डी का फोर हो जाएगा। तो ए का थ्री और डी का फोर कहाँ पे दिख रहा है आपका, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, सीधे सीधे यहाँ पे मिल गया, ठीक है। एंड तब क्या हो जाएगा, बी का वन, यानी पैरोमीटर जो है कदम गिनती, ग्लूकोमीटर ग्लूकोज, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। एंड क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन गलत है? तो यहाँ पे आपको ध्यान से पढ़ना है कि गैस्ट्रोनीमियस घुटने के जोड़ की मांसपेशी है। दोस्तों gastrocnemius is the muscles of the knee joint, तो ये आपका राइट है, क्योंकि गैस्ट्रोनीमियस जो है वो सोलियस पेशी के साथ गैस्ट्रोनीमियस कॉफ मसल्स का आधा हिस्सा बनाती है, जो इसका कार्य टखने के जोड़ पर पैर को प्लांटर फ्लेक्शन करना और घुटने के जोड़ पर पैर को फ्लेक्स करना होता है। यह मुख्य रूप से दौड़ने, कूदने और पैर की अन्य तेज हरकतों में शामिल होता है, जो कुछ हद तक चलने और खड़े होने में भी मदद करता है। तो ये आपका राइट है, गलत कथन को आपको देखना है। बी है आपका ग्लूटियस मैक्सिमस कूल्हे की जोड़ की मांसपेशी है। तो दोस्तों ये तो आपका सही ही है, आप सब जानते हैं। यह शरीर की सबसे बड़ी और भारी मांसपेशी है। और जैसे कि इसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगी। तीसरा है आपका दोस्तों सी है कि पेक्टिनस कंधे की जोड़ की मांसपेशी है। तो दोस्तों पेक्टिनस कंधे की जोड़ की मांसपेशी नहीं है, कंधे की जोड़ की मांसपेशी होती है आपका डेल्टायड। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन जो है गलत लग रहा है। डी है पेरोटी पेरोनियस टर्टियस टखने के जोड़ की मांसपेशी है, तो यह आपका सही है। पेक्टिनस पेशी कूल्हे के जोड़, सॉरी दोस्तों ये जो पेरोनियस टर्टियस पेशी है जिसको हम शॉर्ट में पीटी भी कहते हैं, यह बहुत परिवर्तनशील पेशी है और अनुपस्थित भी हो सकती है। यह पेशी टखने की आर्थ्रोस्कोपी के दौरान अग्र पार्श्विक प्रवेश को चिन्हित करती है, जिसका उपयोग पैर के नरम ऊतकों, टेंडन स्थानांतरण और रिसेक्शन सर्जरी में दोषों के कवर करने के लिए फ्लैप के रूप में किया जाता है। तो ये भी राइट है। पेक्टिनस जो है कंधे की जोड़ की मांसपेशी नहीं है दोस्तों। पेक्टिनस पेशी भी कूल्हे की जोड़ और लचीलेपन को सहायता करती है, कूल्हे की जोड़ की मांसपेशी है। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ये गलत है आपका और सब सही है। एंड क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है कि निम्न सूची को सुमेलित करना है और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि दोस्तों सबसे पहले जो आपको आता है उसको देखिए। फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत कब हुआ था? आप सबको पता है फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत 1930 में हैमिल्टन कहाँ पे हुआ था दोस्तों? फीफा वर्ल्ड कप की जो शुरुआत हुआ था वह 1930 में हुआ था। और थॉमस कप जो है आपका बैडमिंटन पुरुष से संबंधित है, जिसकी शुरुआत कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचास में। तो बी का थ्री, डी का वन हो जाएगा। डी का वन एक में ही चौथा ऑप्शन में दिख रहा है, तो डायरेक्ट इसमें आपका पकड़ा गया जो है सही आंसर। तो थॉमस कप जो है उन्नीस सौ उनचास में, तो बी का थ्री। एंड डेविस कप जो है आपका है टेनिस से, जो 1900 से शुरू हुआ, तो ए का टू हो गया। सुल्तान अजलन शाह कप जो आपका उन्नीस सौ तिरासी फोर। इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर पे चलते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा दर्शन शास्त्र की शाखाएं हैं? तो दोस्तों तत्व मीमांसा यानी कि मेटाफिजिक्स एंड एस्थेटिक्स यानी कि सौंदर्य शास्त्र, ये भी है, ये राइट है। एंड मूल्य मीमांसा और तर्क एक्सियोलॉजी एंड लॉजिक, ये भी है आपका दर्शन शास्त्र का। एंड आपका सहायक और असंगत एक्सियोलॉजी और इंट्रो इन कोहर्ट, ये आपका नहीं है, आपका फोर आपका नहीं होगा, गलत हो जाएगा, इसलिए वन टू थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा। वन टू थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है कि शारीरिक शिक्षा में कौशल सीखने के क्षेत्र में किस पद्धति का गहनता से उपयोग किया जाता है? तो विच मेथड इन पर forcefully used in the area of skill learning in physical education. तो दोस्तों इसमें डिमॉन्स्ट्रेशन लिमिटेशन मेथड, प्रदर्शन अनुकरण विधि का प्रयोग कौशल सीखने में किया जाता है। एंड क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, ट्रैक इवेंट में गलत शुरुआत का डर, अगर वो हार गए तो दोस्त क्या कहें, क्या सोचेंगे, किसका एक उदाहरण है? दोस्तों ये एक प्रकार का स्ट्रेस यानी दबाव का प्रभाव है।
क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है कि राष्ट्रमंडल खेलों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों आपको जो सही सुमेलित नहीं है उसको आपको मिलाना है। डायरेक्ट आपका आंसर दिख रहा है। यदि आपको पता होगा कि भारत में कब हुआ था राष्ट्रमंडल खेल 2010 में, तो आप सही आंसर तुरंत दे देंगे एक सेकेंड में। यहाँ पे दिल्ली आपका गलत है, ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो सही सुमेलित नहीं है उसको आपको देखना है, जबकि दिल्ली में 2010 में हुआ था राष्ट्रमंडल खेल। प्रथम राष्ट्रमंडल खेल जो है 1930 में हैमिल्टन कनाडा में हुआ था और 2022 का बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ था, ठीक है। और 2018 का गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में हुआ था और 2014 का ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ था। सभी चीज़ें राइट हैं। दिल्ली में 2010 में हुआ था, ये आपका गलत है। 2012 में नहीं हुआ था, 2010 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर की तरफ चलते हैं कि यहाँ पे आपको मिलान करना सूची वन का सूची टू से। यहाँ पे इजी है मिलान करने वाला दोस्तों, थोड़ा भी आप ध्यान लगाएंगे आपको टॉपिक क्लियर रहेगा तो तुरंत आप मिलान कर सकते हैं। तो यहाँ पे चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। सबसे पहले जो आपको आ रहा है उसी को मिलाइए। जल जनित रोग कौन है दोस्तों? पीलिया है, हैजा है, पेचिस है, यानी सी का फोर हो जाएगा। सी का फोर किसमें दिख रहा है? ए और बी दोनों में दिख रहा है, ठीक है। अभी तक ए और बी दोनों में दिख रहा है, ठीक है, ए और बी दोनों में सी का फोर दिख रहा है। अरे यहाँ पे देखेंगे वायु प्रदूषक कौन है, तो धुआं, धुंध और धूल, ये सब क्या है? वायु प्रदूषक है, तो बी का थ्री, ठीक है। यहाँ पे आपका सही आंसर तुरंत पकड़ में आ गया, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है। इस प्रकार ए का टू हो जाएगा, यानी कि रोगाणु नाशक क्या हो जाएगा? फिटकरी, चूना एंड पोटेशियम। और गैर आयनीकरण विकिरण कौन हो जाएगा? ए प्रकाश, रेडियो और माइक्रोवेव। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है कि घूर्णनशील विस्थापन की दर, जिसे हम ओमेगा के रूप में दर्शाया जाता है, क्या कहलाता है? The rate of rotatory displacement symbolised as omega is called. दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कोणीय वेग, यानी कि एंगुलर वेलोसिटी, जिसको ओमेगा के रूप में दर्शाया जाता है। घूर्णन होगा दोस्तों तो वेग हो रहा है, यानी कि एक रोटेटरी मोमेंट हो रहा है, तो यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी होगा, कोणीय वेग।
क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, किनसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स से क्वेश्चन है और बार बार इस क्वेश्चन को कराया गया है। आई होप कि सभी कोई भी अभ्यर्थी इसको गलत नहीं किया होगा। तो यहाँ पे आपका सूची वन का टू से मिलान करना है और सही उत्तर चयन करना है। यहाँ पे uniaxial, biaxial, multi axial, non axial movements के बारे में पूछा हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं नॉन एक्सियल गति कौन होगा, जो इरेगुलर बोन होगा, अनियमित अस्थियाँ जैसे हमारे चेहरे की और रीढ़ की हड्डियाँ जो नॉन एक्सियल हैं। तो यहाँ पे ए का फोर हो जाएगा। तो ए का फोर किसमें दिया है, सी और डी में दिया है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर जो है सी और डी में दिया है, ए का फोर सी और डी में। अब देखते हैं कौन सा राइट होगा। तो यहाँ पे यूनी एक्सियल यानी एक अक्षीय गति कौन होगा दोस्तों, जो हिंज ज्वाइंट है, जैसे दरवाज़ा एक तरफ मुड़ता है उसी तरह एक तरफ मुड़ता है, जैसे हमारा नी ज्वाइंट, एल्बो ज्वाइंट, निचले जबड़े का ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़, ये सभी हिंज ज्वाइंट में आते हैं। यूनी एक्सियल ज्वाइंट है तो बी का थ्री हो जाएगा, बी का क्या हो जाएगा थ्री। इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और द्विअक्षीय यानी कि बाई एक्सियल गति कौन होगा, जो दोनों अक्ष में गति होता है, हमारी कलाई का जोड़ जो होता है कॉन्डिलॉइड ज्वाइंट, ठीक है, सी का टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड थ्री अक्षीय यानी कि दो से ज़्यादा जो होता है उसको मल्टी एक्सियल गति कहते हैं। तो थ्री एक्सियल गति में हमारा बॉल एंड सॉकेट हो जाएगा, डी का वन। इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, निम्न में से कौन सा कार्य कंकालीय तंत्र का नहीं है? दोस्तों सभी क्वेश्चन आपको पढ़ाया हुआ आया है, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी अच्छे से मेरा प्रैक्टिस लगाया होगा सभी क्वेश्चन हल जरूर किया होगा, चार पांच क्वेश्चन को छोड़कर। तो चार पांच क्वेश्चन तो हर एक एग्जाम में ऐसा पूछा जाता है जो किसी को नहीं आता। तो यहाँ पे कंकाल तंत्र का कार्य कौन नहीं है, यहाँ पे देख सकते हैं सपोर्टिंग फ्रेमवर्क यानी यह एक सहायक ढांचे का कार्य करता है, सही है। एंड ऑप्शन नंबर बी है यह आंतरिक अंगों की सुरक्षा करता है, प्रोटेक्ट द इंटरनल ऑर्गन, ये भी राइट है। एंड इनमें मैरो होती है जो रक्त कोशिकाएं बनती हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो लंबी अस्थियां होती हैं बीच वाले भाग को, खोखले भाग को हम हैवर्सियन नाल कहते हैं, जिसमें बोन मैरो होता है, जिसमें रक्त का निर्माण होता है। तो ये भी आपका राइट है। चौथा है जो कंकाल थायरॉक्सिन का उत्पादन करती है। नो दोस्तों, थायरॉक्सिन का उत्पादन तो थायरॉक्सिन ग्लैंड करता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, जो कंकाल का कार्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िएगा, जितना भी मैंने प्रैक्टिस कराया है उसी से क्वेश्चन आया है। The shear force is one which causes one side of an object to slide relative to another side. यदि कतरनी बल वह बल है जो किसी वस्तु के एक तरफ को दूसरी तरफ से के सापेक्ष खिसका देता है। दूसरा, अभिकेंद्रीय बल संयम यानी रोक पर लगाया गया बाहरी बल है। तो याद करिए दोस्तों, सेंट्रीपिटल यानी कि centripetal force in the outward force exerted on the restraint. जो सेंट्रीपिटल यानी कि अभिकेंद्रीय बल होता है वो आउटवर्ड नहीं होता है, इनवर्ड होता है, ठीक है। अंदर की तरफ लगने वाले बल को हम सेंट्रीपिटल यानी अभिकेंद्रीय बल कहते हैं और बाहर की तरफ लगने वाले बल को सेंट्रीफ्यूगल यानी अपकेंद्रीय बल बोलते हैं। यहाँ पे क्या बोला है, यह आउटवर्ड, इसलिए यह गलत होगा, ठीक है। जो आपका कथन टू है दोस्तों आपका गलत है। तो जिसमें जिसमें टू दिखे उसको उसको काट दीजिए। तो डी में भी टू दिख रहा है, कट गया। सी में भी दिख रहा है, कट गया। बी में भी दिख रहा है, कट गया। कौन बचा दोस्तों? केवल एक आपका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एकदम दिमाग से आपने थोड़ा भी पढ़ा होगा अच्छे से, तो जैसे कि आपने पढ़ते ही आपको आंसर आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, निम्नलिखित कथनों को पढ़ें। दोस्तों इजी क्वेश्चन है, बस ध्यान से पढ़िए, आंसर आपको तुरंत निकल के आ जाएगा। यहाँ पे है कि S B P M Hanuman Vyayam Prasarak Mandal was establish by जो है Vaidya brothers in the year nineteen, nineteen hundred forty at Amravati Maharashtra. तो दोस्तों 2014 में एस बी पी एम की स्थापना वैद्य भाइयों ने 1914 में अमरावती महाराष्ट्र में की थी। तो ये आपका तो राइट है। कथन टू है कि क्रिश्चियन कॉलेज शारीरिक शिक्षा कॉलेज लखनऊ की स्थापना 1938 में हुई थी। तो Christian college of physical education Lucknow was establish in the year 1938। दोस्तों ये 1938 में नहीं हुआ था, 1932 में हुआ था। तो ये आपका कथन टू जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। कथन सी है Y M C A college of physical education Chennai की स्थापना 1928 में हुई थी। ए भी रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि 1928 में नहीं हुआ था दोस्तों, 1920 में हुआ था, याद रखिएगा। तो आपका टू और थ्री दोनों गलत हो गया, केवल एक कथन आपका राइट आंसर हो रहा है। तो उन्यासी का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, केवल एक।
ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको हल करने में बहुत ईजी होते हैं, बस आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर अस्सी है कि the digestion process complete in small intestine, यानी पाचन क्रिया छोटी आंत में पूर्ण होती है, आप सबको पता है। The part which connect small intestine with large intestine is called, वह भाग जो छोटी आंत को बड़ी आंत से जोड़ता है क्या कहलाता है। सबसे पहले आप स्ट्रक्चर जानिए। छोटी आंत के तीन भाग होते हैं, डेडोनम, जोजिनम, इलियम, यानी कि छोटी आंत के अंतिम भाग को हम क्या कहेंगे, इलियम। और जो हमारा बड़ी आंत के भाग होते हैं सीकम, कोलन और मलाशय। जो सीकम होता है पहला भाग, तो जो छोटी आंत का अंतिम भाग डोडेनम, जेजुनम, इलियम और बड़ी आंत का पहला भाग सीकम, दोनों मिलेंगे तब तो छोटी आंत और बड़ी आंत जुड़ेगा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, सीकम। ठीक है, वैसे तो जो वहाँ पे इलियोसिकल वाल्व होती है उससे जुड़ता है, लेकिन इलियोसिकल वाल्व यहाँ पे राइट नहीं दिया है ऑप्शन में, इसलिए सीकम आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आपको समझ नहीं आया होगा हिंदी में, तो इंग्लिश में आप देख लीजिए सीकम, सीकम कोलन मलाशय जो है तीन भाग होते हैं, जिसमें से कोलन के चार भाग होते हैं। यहाँ पे सीकम के साथ छोटी आंत का जो अंतिम भाग इलियम और बड़ी आंत का प्रथम भाग सीकम, दोनों से जो है छोटी आंत बड़ी आंत एक दूसरे से जुड़ते हैं। एंड क्वेश्चन नंबर इक्यासी है कि सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। दोस्तों इजी क्वेश्चन दिया है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो भी अच्छे से पढ़ा होगा, मेरे साथ बना होगा, अवश्य सभी क्वेश्चन हल किए होंगे। चार क्वेश्चंस को छोड़कर सभी क्वेश्चंस आपने अच्छे से किए होंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कैंट शब्द किससे संबंधित है। तो कैंट आप सबको पता है, कबड्डी, कबड्डी जो कबड्डी कबड्डी शब्द किया जाता है उसी को कैंट कहते हैं। तो यहाँ पे इक्यासी नंबर क्वेश्चन जो है कैंट डी का थ्री, डी का थ्री किसमें दिया हुआ है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी में ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है कि क्वेश्चन देखते ही आपका सही आंसर आ जा रहा है। ठीक है, तो डी का थ्री आपका दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी में। ठीक है, एंड आप देख सकते हैं बूली का किसमें प्रयोग किया जाता है, हॉकी में, तो बी का वन, सी का बूली का प्रयोग किसमें किया जाता है, तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा कन्फ्यूजन लग रहा है, हॉकी में बुली का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, तो डी का थ्री हो जाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा कन्फ्यूजन है दोस्तों, थोड़ा सा मैंने मिस्टेक किया हुआ है, जस्ट मैं अभी सही कर दे रही हूँ। जैसे कि केंट शब्द का प्रयोग होता है कबड्डी में, तो डी का थ्री हो जाएगा, तो डी का थ्री यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद बूली शब्द किसमें प्रयोग होता है, हॉकी में, तो बी का वन हो जाएगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपको देख सकते हैं ए का फोर नेल्सन का शब्द प्रयोग होता है क्रिकेट में, ए का फोर हो जाएगा। एंड केम्पा ट्रिक ये आपका प्रयोग होता है हैंडबॉल में, सी का टू हो जाएगा। तो दो चीज़ें जो आपको आ रहा है उसी से पकड़ा जा रहा है right answer, option number C यहाँ पे राइट आंसर होगा इक्यासी का। एंड क्वेश्चन नंबर बयासी है, कौन सा सिद्धांत उत्तेजना और प्रदर्शन के बीच एक इन्वर्टेड यू संबंध की भविष्यवाणी करता है? दोस्तों, दोस्तों इसको मैंने गूगल पर अच्छे से खोजा हुआ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सी, यर्केस डॉटसन सिद्धांत जो है वह उत्तेजना और प्रदर्शन के बीच इन्वर्टेड यू संबंध की भविष्यवाणी करता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। एंड क्वेश्चन नंबर तिरासी है कि पंचायत युवा क्रीड़ा और खेल अभियान में खेल के बुनियादी ढांचे के विकास के लिए एक मुफ्त पूंजीगत अनुदान क्या है? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर मेरे को नहीं मिला है, अगर किसी को आता होगा तो आप ज़रूर यहाँ पे देने की कोशिश करिए। बस एक क्वेश्चन का आंसर मैं यहाँ पे नहीं बता पा रही हूँ क्योंकि एक क्वेश्चन मैंने आप बुक में भी नहीं देखा है और नहीं मिला मेरे को। तो यहाँ पे जैसे कि अब जो पंचायत जो खेलो इंडिया है उसी के अंतर्गत ये सभी आते हैं। तो खेलो इंडिया के अंतर्गत ये आता है जिसको हम पाइका के नाम से जानते हैं, ठीक है, पंचायत युवा खेल अभियान, जिसको अब राजीव गांधी खेल अभियान के नाम से जाना जाता है। तो इसमें कुछ धनराशि दिए जाते हैं जिसको मैंने किसी बुक में नहीं पढ़ा अभी तक, इस क्वेश्चन का मैं आंसर नहीं दे सकती। आप ज़रूर अगर पता होगा तो ज़रूर आंसर सही दीजिएगा। तो इसको मैं अभी पेंडिंग में रखती हूँ, जब आंसर किया आएगा तो इसको देखा जाएगा, फिर मैं बता दूँगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौरासी है कि निम्न कथनों को पढ़ें। तो सबसे पहले पढ़िए यहाँ पे कथनों को, चौरासी नंबर क्वेश्चन को।
कि जीन छोटी इकाइयाँ हैं जिसमें वह सब कुछ होता है जो एक बच्चे को जैविक रूप से अपने माता-पिता से विरासत में मिलती है। जैसे कि दोस्तों जीन जो है अनुवांशिकता के वाहक होते हैं, जो जो है जो गुणसूत्र होते हैं गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाते हैं। तो यहाँ पे कथन ए आपका राइट है। बी है अनुवांशिकता और पर्यावरण मिलकर हमें वह बनाते हैं जो हम हैं। दोस्तों जो हम पर्सनालिटी है, व्यक्तित्व का निर्माण जो है हेरिडिटी एनवायरनमेंट दोनों से मिलकर बना होता है, इसलिए यहाँ पे कथन टू भी राइट है। कथन थ्री है किसी के व्यक्तित्व को आकार देने में पर्यावरण की तुलना में अनुवांशिकता अधिक महत्वपूर्ण है। दोस्तों कहीं क्वेश्चन ये मिला हुआ था कि व्यक्तित्व के निर्माण में जो है अनुवांशिकता एक प्रबल साधन है, तो यहाँ पे कथन थ्री भी आपका राइट हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, one two and three. Question number पचासी है कि सूची एक को टू के साथ सुमेलित कीजिए और दिए गए कूट में सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तो सुमेलित करने वाला ज़्यादा ऑप्शन दिया है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन में थोड़ा ट्रिक का इस्तेमाल आपको करना है, ध्यान से देखना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखना है कि प्लांटर फ्लेक्शन, तो प्लांटर फ्लेक्शन और डॉर्सी फ्लेक्शन में अंतर क्या है, सबसे पहले ये समझ लीजिए। जब टखने के जोड़ पर पैर को आगे की ओर ऊपर की ओर उठाते हैं, ले जाना होता है, तो उसे हम कहते हैं डॉर्सी फ्लेक्शन। और उसी पैर को जब नीचे की तरफ हम ले जाते हैं तो उसको कहते हैं प्लांटर फ्लेक्शन। लेकिन इनवर और इनवर्जन और इवर्जन किसे कहते हैं, तो इसके लिए इनसाइड आउटसाइड प्रयोग होगा, अंदर की तरफ बाहर की तरफ। तो यहाँ पे जैसे आपका हो जाएगा प्लांटर फ्लेक्शन, तो प्लांटर फ्लेक्शन क्या होगा, प्लांटर फ्लेक्शन में हम टखने के जोड़ पर पैर को आग नीचे की ओर ले जाना होता है, तो नीचे की ओर जहाँ पे डाउनवर्ड शब्द होगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो नीचे की तरफ किसमें है दोस्तों, यहाँ पे plantar flexion option number plantar flexion का टू हो जाएगा, पैर की उंगलियों को नीचे की तरफ इंगित करने की क्रिया, ए का टू हो जाएगा, ए का टू होगा यहाँ पे, ए का टू। एंड डॉर्सी फ्लेक्शन का होगा कि ऊपर की तरफ ले जाना, अपवर्ड, ठीक है। तो ए का टू यहाँ पे होगा, ठीक है, डाउनवर्ड ए का टू, ठीक है। यहाँ पे ए का टू या इंग्लिश वाले में मैं कर दे रही हूँ, action of pointing the toes downwards, ठीक। और डॉर्सी फ्लेक्शन क्या होगा, डॉर्सी फ्लेक्शन में ऊपर की तरफ जाएगा, तो अपवर्ड, जिसमें अपवर्ड शब्द ऊपर की तरफ शब्द होगा वो आपका राइट होगा इसमें। तो ऊपर की तरफ अपवर्ड शब्द किसमें दिख रहा है दोस्तों? तो यहाँ पे फोर में दिख रहा है, तो बी का फोर आपका राइट हो जाएगा। पैर की उंगलियों को ऊपर घुटने की ओर मोड़ने की प्रक्रिया को हम डॉर्सीफ्लेक्शन कहते हैं, तो बी का फोर हो जाएगा, यानी action of turning the toes up upwards up towards the knee, ठीक है। एंड यहाँ पे इनवर्जन, इन मतलब अंदर की ओर, याद रखिएगा ट्रिक के साथ, तो इन साइड हो जाएगा। तो इन साइड आपको कहाँ दिख रहा है? तो इन साइड आपको थ्री में ही दिख रहा है, तो सी का थ्री हो जाएगा। पैर के अंगूठे को घुटने के अंदर की ओर मोड़ना, ठीक है, यानी कि इनवर्जन का हो जाएगा three, turning the toes towards the inside of the knee, यानी कि पैर के उंगलियों को नीचे की तरफ मोड़ेंगे तो आपका इनवर्जन होगा, बाहर ऊपर की तरफ मोड़ेंगे बाहर की तरफ तो उसे हम कहेंगे ईवर्जन, ठीक है। तो डी का हो जाएगा आ, एक, यानी कि पैर के अंगूठे को घुटने के बाहर की ओर मोड़ना, ठीक है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचासी का ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो प्लांटर फ्लेक्शन नीचे की ओर टखने के ऊपर मोड़ना, और डॉर्सीफ्लेक्शन जो होता है टखने के जोड़ पर पैर को आगे ऊपर की ओर ले जाना कहलाता है। इन्वर्जन जो है पैर के उंगलियों को नीचे की तरफ, अंदर की तरफ मोड़ना, और ईवर्जन जो होता है पैर की उंगलियों को बाहर की तरफ मोड़ना। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट होगा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छियासी है कि फॉर्टलिक प्रशिक्षण विधि की उत्पत्ति किस देश में हुई थी? इसकी खोज उन्नीस सौ सैंतीस में गोस्टा होबलर ने किया था। फार्टलिक शब्द ही एक स्वीडिश शब्द है जिसका अर्थ होता है स्पीड प्ले, यानी कि यह स्वीडन से हुआ है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा स्वीडन। क्वेश्चन नंबर सतासी है, किसी नॉकआउट प्रतियोगिता में कुल दी जाने वाली बाई की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या है दोस्तों? वेरी इजी क्वेश्चन, आप सबको पता है। Next power of two minus N, N क्या होता है? टोटल नंबर ऑफ टीम होता है। तो क्या हो जाएगा? Next power of two minus N, यानी कि total number of team. Option number A यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अठासी है, सूची वन को टू के साथ सम्मिलित करना है और दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करना है। तो दोस्तों यहाँ पे ल्यूकोसाइट, इरिथ्रोसाइट, प्लाज्मा और प्लेटलेट्स चार चीज। ल्यूकोसाइट हम डब्ल्यू बी सी को बोलते हैं, ठीक है। ल्यूकोसाइट हम किसको बोलते हैं? डब्ल्यू बी सी को। और इरिथ्रोसाइट ऐसे लिखने लिखते नहीं है, आप सबको मालूम है। तो ल्यूकोसाइट जो होता है डब्ल्यू बी सी को कहते हैं, तो ये हमारे शरीर के संक्रमण से और हानिकारक जीवाणुओं से बचाता है। तो यहाँ पे ए का हो जाएगा फोर, ठीक है, ए का हो जाएगा फोर। तो ए का फोर किसमें दिया हुआ है? बी और सी दोनों में दिया हुआ है, ठीक है।
तो बी और सी दोनों में दिया हुआ है। ठीक है, इरिथ्रोसाइट कहते हैं दोस्तों हम रेड ब्लड सेल्स को। तो यह क्या करता है, ये ऐसे रसायन होते हैं, सॉरी दोस्तों, ये आपका इरिथ्रोसाइट क्या करता है, इसमें बी का थ्री हो जाएगा आपका। इसमें एंजाइम होते हैं जो रासायनिक क्रियाओं में मदद करते हैं। ठीक है, बी का थ्री। अब प्लाज्मा क्या होता है, हल्के पीले रंग का, भूसे के रंग का होता है। तो ए का भूसे के रंग का एक तरल पदार्थ होता है जिसे प्लाज्मा कहते हैं। पूरे रक्त का पचपन परसेंट भाग होता है, जबकि ब्लड सेल जो है पैंतालीस परसेंट भाग होता है। तो सी का वन हो जाएगा। एंड प्लेटलेट्स क्या करता है, रक्त स्राव को रोकता है, यानी कि थक्का जमाने में काम करता है। तो प्लेटलेट्स जिसे हम प्रोथ्रोम्बिन कहते हैं, थ्रोम्बोसाइट कहते हैं दोस्तों, ऐसे रसायन होते हैं जो रक्त स्राव को रोकने में मदद करते हैं। तो डी का टू हो जाएगा। इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठासी का option number C. Question number नवासी है कि निम्न में से कौन सा कथन थॉर्नडाइक के सीखने के तीन नियमों के संबंध में सही नहीं है। तो आप सबको पता है थॉर्नडाइक ने तीन नियम दिए थे, law of readiness, law of exercise, law of effect. ये तीनों है थॉर्नडाइक के नियम, but law of individual differences नहीं है, ये सीखने के नियम है, ये ट्रेनिंग के नियम है। ठीक है, तो law of readiness, law of exercise, law of effect, ये तीनों थॉर्नडाइक के सीखने का नियम है, जबकि लॉ ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस नहीं है। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, निम्न में से कौन सा कथन प्राचीन ओलंपिक खेलों के बारे में सही नहीं है? तो दोस्तों कौन इसमें है जो प्राचीन ओलंपिक खेलों के बारे में सही नहीं है? तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि जो प्राचीन ओलंपिक खेल था सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व से तीन सौ चौरानवे ईस्वी तक कुल दो सौ तिरानवे ओलंपिक संपन्न हुआ था, जिसको तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने थियोडोसियस प्रथम ने तत्कालीन सम्राट इस ओलंपिक को रोक दिया था। ठीक है, इस ओलंपिक के थियोडोसियस प्रथम ने रोक दिया था, याद रखिए। कब? तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने प्राचीन ओलंपिक खेल को रोक दिया था। लेकिन यहाँ पे कहा क्या है कि थियोडोसियस प्रथम ने ओलंपिक खेलों को ध्वस्त कर दिया था। तो खेलों को ध्वस्त नहीं किया था, स्टेडियम को ध्वस्त किया था। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा जो भी क्वेश्चन बनाया है टाइपिंग करते समय बहुत मिस्टेक किया हुआ है। तो इस ओलंपिक को रोका था थियोडोसियस प्रथम ने तीन सौ चौरानवे ईस्वी में, लेकिन चार सौ छब्बीस ईस्वी में थियोडोसियस सेकेंड ने ओलंपिक स्टेडियम को ही ध्वस्त करा दिया था। तो ये आपका राइट है।
यहाँ पे कौन सही नहीं है उसको आप चूज, आपको चूज करना है। बी है ओलंपिक खेलों के निर्णायकों को हेलन डिकोई कहा जाता था। जैसे कि जो भी ओलंपिक में भाग लेता था प्राचीन ओलंपिक में, उसको दो दस माह का ट्रेनिंग लेना पड़ता था और अंतिम एक माह में जो ओलंपिक के अधिकारीगण होते थे जिसको हेलन डिकोई कहा जाता था, उसके अधिकारीगणों के संरक्षक में देख रेख में रहना पड़ता था। तो ओलंपिक के निर्णायकों को हेलन डिकोई कहा जाता था। तो ये भी आपका राइट है, अधिकारी गणों को हेलन डिकोई कहा जाता था। सी है पिंडार विजेताओं के सम्मान में कविताएं गाया करता था। तो पिंडार नाम का एक कवि होता था जो विजेता के सम्मान में कविता करता था, तो ये भी राइट है। एंड दोस्तों डी है एटलस विजेताओं की तस्वीर बनाया करता था, जबकि एटलस नहीं दोस्तों, एक फिदियास नाम का मूर्तिकार रहता था जो विजेताओं की संगमरमर की मूर्ति बनाया करता था। तो ये डी आपका गलत है, यहाँ पे एटलस नहीं होगा, फिडियास होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो सही नहीं है। एंड क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, कंप्यूटिंग के संदर्भ में ओ एम आर शब्द का क्या अर्थ है? तो दोस्तों ओ एम आर का शब्द होता है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन। तो वो क्या करता है, तो यहाँ पे रिकॉग्निशन दिया नहीं है, तो यहाँ पे रिकॉर्डर होगा नहीं, ठीक है, ऑप्टिकल मार्क रिसीवर होगा नहीं, रिमूवर होगा नहीं। तो यहाँ पे कंफ्यूजन है दोस्तों, मेरे हिसाब से इसका ऑप्टिकल, ऑप्टिकल मार्क रीडर होगा, क्योंकि ये रीड करता है उसके बाद आंसर देता है आपको O M R. Optical mark reader यहाँ पे होना चाहिए, बट इसमें कंफ्यूजन है। इस क्वेश्चन को भी हम क्या पेंडिंग में छोड़ते हैं, दो क्वेश्चन हो गया, ठीक है। एक आपका पंचायत युवा खेल जो है अभियान और एक इक्यानवे क्वेश्चन, ये दोनों चीज़ें आपको देखना है जब आंसर की आएगा तब। मेरे हिसाब से आंसर ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बानवे है, न्यूटन के किस नियम को पारस्परिक क्रियाओं का नियम भी कहा जाता है? Which law of motion is by Newton is also called as law of reciprocal action. दोस्तों जब भी मैंने बताया है तीनों के एक एक नाम को बोल बोल के मैंने बताया हुआ है, जब भी मैं MCQ क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराई हूँ तो एक एक चीज़ों को मैंने बोल बोल कर बताया हुआ है कि पहले नियम को जड़त्व का नियम, जड़ता का नियम, अकर्मण्यता का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया, गैलीलियो का नियम कहते हैं।
और दूसरे नियम को संवेग का नियम, त्वरण का नियम, law of acceleration, law of motion, law of momentum, बल के प्रतिफल का नियम, परिणामी बल का नियम आदि नामों से दूसरे नियम को जानते हैं। तीसरे नियम को हम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, law of action reaction, law of counter force, law of reciprocal action या पारस्परिक क्रियाओं का नियम, यहाँ पे लॉ ऑफ रेसिप्रोकल एक्शन दिया है दोस्तों, पारस्परिक क्रियाओं का, यानी कि क्रिया प्रतिक्रिया की हमेशा बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है। तो यहाँ पे क्रिया प्रतिक्रिया का नियम दिया है दोस्तों, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन की गति का तृतीय नियम। यहाँ पे जो भी लगाया है गलत ऑप्शन लगाया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे तृतीय नियम होगा लॉ ऑफ रेसिप्रोकल एक्शन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, उस बीमारी का नाम बताइए जिसमें शरीर संक्रमण से लड़ने में असहाय महसूस करता है। दोस्तों बहुत लंबा समय लगता है, दस साल के लगभग, तो यहाँ पे एड्स आपका राइट आंसर हो जाएगा, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर चौरानवे है कि राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की चयन समिति के प्रमुख कौन थे? तो ए थे न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर, ठीक है, न्यायमूर्ति A N Khanwilkar. And question number पंचानवे है कि सूची एक को टू के साथ सम्मिलित करना है और सही उत्तर चयन करना है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि क्रॉस, सबसे पहले आप देखेंगे जो आपको आता है, आप सबको आता है क्रॉस वेबर टेस्ट क्या मापता है, तो मिनिमम मस्कुलर फिटनेस मापता है, ठीक है। क्रॉस वेबर टेस्ट जो है वो मिनिमम मस्कुलर फिटनेस मापता है, तो डी का टू हो जाएगा। तो आप देखेंगे डी का टू ओनली बी वाले ऑप्शन में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट होगा, यहाँ पे अच्छे से मिला लीजिएगा, ठीक है। तो ए का थ्री यानी ऑफर यूथ फिटनेस टेस्ट, ठीक है, ए का थ्री हो जाएगा। एंड बी का फोर मैकलाय जो है जनरल मोटर एबिलिटी, और जे सी आर सी का वन मोटर फिटनेस टेस्ट, जबकि और ऑप्शन में देगा आपको यूपीटीजीटी में क्या हुआ था कि ऑफर यूथ टेस्ट क्या मापता है, तो मोटर फिटनेस मापता है, याद रखिएगा जे सी आर। इस प्रकार ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B. Question number छियानवे है, सूची एक को दो के साथ सम्मिलित कीजिए और सही कूट का प्रयोग करते हुए चुनिए। तो यहाँ पे इजी क्वेश्चन है दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ की स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुआ था। डब्ल्यू एच ओ क्या हो जाएगा, ए का फोर हो जाएगा। तो ए का फोर केवल ए में ही दिया है दोस्तों, क्वेश्चन पढ़ते ही आपका सही आंसर मिल गया।
And NADA national anti doping agency की स्थापना 2005 में हुआ था, तो बी का थ्री हो जाएगा। यूनिसेफ 1946 में, सी का वन हो जाएगा। वाडा वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी की स्थापना 1910 नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था, तो डी का टू हो जाएगा। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। दोस्तों जितना भी मैंने प्रैक्टिस कराया हुआ था उससे बाहर कुछ भी नहीं आया है, बस दो तीन क्वेश्चन ही आया है, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर संतानवे है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पे देख सकते हैं रोम जो है कोलेजियम जो स्नानागीर थर्म फॉर बॉथ है वो रोम में है, और जो मड बाथ है वो एथेंस काल में है। तो दोस्तों ये आपका राइट है, जो आपका सुमेलित नहीं है उसको आप देखना है, तो ए राइट है। जर्मनी में गट्स मर्स में जर्मनी में जिम्नास्टिक का पितामह माना जाता है, तो ये भी राइट है। अमेरिका में Y M C A college of physical education की स्थापना किया गया था, तो ये भी राइट है। जो है Y M C A college of physical education की स्थापना सबसे पहले 6 जून 1844 को जॉर्ज विलियम के द्वारा लंदन में किया गया था। उसके बाद अमेरिका में अठारह सौ तिरासी में स्प्रिंगफील्ड में वाई एम सी ए प्रशिक्षण स्कूल की शुरुआत की गई थी। उसके बाद वाई एम सी ए की स्थापना भारत में 1920 में मद्रास में अमेरिका से आए हुए विशेषज्ञ एच सी बक यानी हैरी क्रोबक के द्वारा किया गया, इसलिए भारत में शारीरिक शिक्षा का पितामह कहे जाते हैं हैरी क्रोबक। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी भी राइट है। और यहाँ पे डी है रसिया फ्रेडरिक लुडविग जान। दोस्तों फ्रेडरिक लुडविग जान ने जर्मन जिम्नास्टिक नामक पुस्तक लिखा है, ये जर्मनी के ही थे, रसिया के नहीं थे। इस प्रकार ये यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों मैंने शारीरिक शिक्षा का इतिहास आपको जितना भी Uttarakhand LT grade के लिए मैंने वीडियो बनाया है, कम ही बनाया है, उसी के अंदर सारे क्वेश्चन आपको आ गए हैं, किसी भी चीज़ में कन्फ्यूजन नहीं है। एंड क्वेश्चन नंबर अंठानवे है कि निम्न में से सही युग्मों को चुनिए एवं कूट के आधार पर उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि विटामिन बी वन को थायमिन कहते हैं रासायनिक भाषा में, सही है। विटामिन ए को का वैज्ञानिक नाम रेटिनॉल है, ये भी सही है। विटामिन सी का एस्कॉर्बिक अम्ल नाम है, ये भी सही है। विटामिन की का, सॉरी दोस्तों, विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है, कैल्सीफेरॉल नहीं है। मैंने इसका सूत्र आपको बताया है, रथ पर एक टॉफी, ठीक है, रथ पर एक trophy, A B C D, D का कैल्सीफेरॉल है, ठीक है। और टेकोफेरॉल आपका ई का, विटामिन ई का वैज्ञानिक नाम है। और टॉफी फ से आपका हो गया फिलोक्विनोन, जो विटामिन के का रासायनिक नाम है। इस प्रकार यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर आपका सही नहीं है, ठीक है।
तो सॉरी दोस्तों, यहाँ पे कूट के आधार पर छांटना है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर आपका गलत है, ये सही नहीं है। इस प्रकार क्या हो जाएगा, वन टू थ्री आपका राइट होगा। तो वन टू थ्री किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में। इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अंठानवे का ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है कि समूह की गतिशीलता के विकास में क्रोध से बोलने की अवस्था परिलक्षित होती है। तो दोस्तों क्रोध से बोलने की अवस्था तो सक्सेस तो होगा नहीं, ठीक है, सफलता होगा नहीं, समूह का गठन भी नहीं होगा, समूह का ध्रुवीकरण नहीं होगा। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी ही राइट आंसर हो जाएगा, क्षमा करने और भूलने की प्रवृत्ति का विकास। दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन में भी कंफ्यूजन है, यहाँ पे बी या सी में से कोई होगा। ठीक है, तो तीन क्वेश्चन में कंफ्यूजन अभी हो रहा है जिसको पेंडिंग में छोड़ा गया है। क्वेश्चन नंबर सौ है, मानव शरीर में त्वचा की तह की मोटाई मापने के लिए त्वचा की तह कैलिपर के माध्यम में कितना निरंतर दबाव डाला जाता है, यानी कि how much constant pressure should be exerted through the skin fold caliper for measuring skin fold thickness in human body. जैसे कि जो हमारा स्किन फोल्ड कैलिपर होता है हमारे शरीर की फैट को माप करता है, जब मापते समय कितना निरंतर प्रेशर डाला जाता है। दोस्तों इसमें निरंतर प्रेशर डाला जाता है दस ग्राम, दस ग्राम प्रति वर्ग मीटर मिलीमीटर। ठीक है, यहाँ पे दस ग्राम पर स्क्वायर मिलीमीटर, वर्ग मतलब स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों ये था Uttarakhand LT grade 2024 18 अगस्त को जो एग्जाम हुआ था। ये सारे पचास क्वेश्चंस मैंने आपको बताया है। तीन क्वेश्चन इसमें जो है जो कन्फ्यूजन में है वो आंसर किए आने के बाद आपका सही होगा। उसके अलावा जो संतावन क्वेश्चन है सभी के सभी मैंने राइट आंसर बताया हुआ है, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। तो सारे इजी क्वेश्चन आपके पूछे हुए थे, कोई इसमें दिक्कत नहीं था, जो भी अच्छे से पढ़ा होगा। तो यहाँ पे मॉडरेट टाइप का क्वेश्चन था, एकदम इजी भी नहीं था और कठिन भी नहीं था, कुछ भी नहीं था दोस्तों, जैसा आप पढ़े थे क्वेश्चन सही आया था। तो I hope कि आपके सभी क्वेश्चंस का जवाब मिल गया होगा। आंसर की आते ही आप अपना सही चीज़ें देख सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया है इसी में से आप अपना स्कोर चेक कर लिए होंगे कि पचास में से कितना आपका राइट है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।